हेलो ॆज, आजको ये वीडिएो माईा मी ओरीजेंटल करव्ड Caleb Sale by Deflection Angle method कर संवाई ओरीजेंटल करव्डेटिंđ बाई लिनियर method चे मालिए अगली वीडिए माँ बनाई शायके शू इत्ता पर लिएर नो बाको शाए ना मानी मा डिस्क्रिपिशन मा लिंक राख दिन्चु तिया गार रेर नो लाए अब हेरो वरिजिंचल कार्ब जटिंग बाय दिफ्लेक्शन अंगल मेथोड एसमासे दुईता मेथोड हूंचा रेनकाइंच मेथोड का अंडू साथ deflection अंगल बनीको जो क्यो होता पोइंट अंगल मा पानेको दिस्क्रिपिशन अंगल हूं जुन चाहिं बैक टैंजेंट रा कॉर्ड बिच्छे बन साए बननेको मादल क्यो होता यो बैक टैंजेंट बायो और यो आम्रोग T1A बनेको क्यो होता कॉर्ड बायो हूंचा यो एंगल चाहिं आम्रोग क्यो होता deflection अंगल बन चाहिं बनbenको क्यो हूंच सहा हूंचा क्यो हूंचा ब सबस्क्रिपल साथल कि पन साए युए अंगल, तेसे ये तापटिक अंगल, युए अंगल के हुँँचा था, ट्वाइस देल 2 हुँँचा अब लेट दिफ्लेक्शन एंगल फर दी कर्ब बी, कर्ब T1A माने की हुँँचा, यहां देकी यहां समग युए कर्ब को लागी, डेल 1 माने की शुआ है, अब ना हुँचा था, 90-डिग्री – डेल 1 हुँचा ये कहा है, ट्युरी था यो ववने कहा है, 90 डिग्री मान, причn我覺得 is 1 गळा हुँरी पिसी ये अंगल हुँचा ये आंगल ते गारी गारी यानिदा तेसे गारी एंगल OAT1 को गारू माब OAT1 यू एंगल आए इसको पनी 90 दिग्री माइनस डेल वान होंचाए यानिदा आम ले ओड़ा टैंजेंट ताम दियू A ड्यांस B ड्यांस बने दा ओड़ा ढेंको जो है अंजे यो अंगल वन्यू का है आमरो 90 दिग्री होंचा 90 दिग्री माँ यो अंगल होंचाए और डयवानने भायाली होंचा अंधि डालायन करेंट आमरो अंगल OAT1 आउचाए 90 दिग्री माैके आमनिस doubt1 आवा एंगल कुन निकाले ता T1 OA यहाई T1 OA यह एंगल जुन आमले 2 del 1 लहेखो चाहूं अगि यह प्रिंसिपल बड़ा है ना प्रिंसिपल कोंडिसवार 2 del 1 लहेखो चाहूं यह एंगल यह लहेखो चाहिए T1 OA बने ता क्योंच था यह ट्रिंसिपल आमले मानेम बनी T1 OA ट्रिंसिपल मानेम बनी दुटैंगल आमले था चाहूं तेस्ट्रिंसिपल बनेको 180 दीघरी बड़ा गटा ही दिन परे यह लहेखो चाहिए ना मैनेस मैनआस प्लस Id1 अनरे कीओंच दिघरी मैनेस मैनेस प्लस Id1 अब येश्मा 180 दीघरी यूदुटै युदु justice van until the lessile as a higher u चाहिए मा ड्रा और टेंजेंट यह देस बी देस आटक्श अर एंड़ अंड एंगल बी देस अबी बी देस अबी यह यह लाइन ता जो ऐए यह देखी यह समों यह एंगल से जुन, यह एंगल जी केता, डल 2, डल 2 ए, अब नाव, तोटल दिफलेक्षिन एंगल, फोर कर्ड A B, टोटल दिफलेक्षिन एंगल फोर कर्ड A B, यह एंगल के होता, इसको लागिया है, क्यों होंचा, डल 2 एंगल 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 A T1B, यह एंगल आई, पन्यों क्यों होंचा, it1a बनेको आमड़ो del1 हो तिसे गड़ी at1b बनेको यह उता del2 है न बनने पचे del1 प्लास del2 लिखने है similarly यह से गड़ी आमी remaining कार्ट को लाएक डिफलेक्शन एंगल क्यार्योरी कार्च हमाए टोटल डिफलेक्शन एंगल कैन भी कैल्कुलेट पर रिमेनिंग कार्ट इसे गड़ी और अब यह थापी ती जाम से जूनाई ना और उकड़े दो तिसे गड़ी देल एंगल्ट एल्ट अब टो प्रोट इंगल्ट नथा जाम कोकार्ट कोड़्ेक्शन एंगल्ट एंगल्ट वंग्वाज़। इंडिकेर गणनु पाज़ा छुटे बनुए छे, so these are indicated by L1 and L2 अब रेनकानी मेथवड का अनुशाल आम रो length of arc चाहें क्या संग इकोल हुँँँचा यानुदा, it is assumed that if radius is too long, length of arc is equal to length of chord आय, length of arc is equal to length of chord by Lankine method क्यों होता हुँँचा लेन्थ आफ arc is equal to length of chord आय, so L1 equals to length of arc बने क्यों टी वान एकोल लेन्थ बाए वाई वाई ना, chord को लेन्थ बाए वाई ना, क्यों टी वान एक है, आर्क है श्री बने दिन पड़ जाए, मात्री बाट आर्क क्यों चाहर टू पाई आर इन्टू टू डेल वान बाई पतिता 360 डिग्री अब और, L1 equals to, अब यह सौल्ट बने है, 2 इंटी टू 4, 4 पाई आर डेल वान बाई 360 डिग्री अब L1 बने को की बाई हो, 4 पाई उन्टू ता 9 है ना, बने पुछी, πाई आर डेल वान बाई 90 डिग्री यह थी बाई है ना अब डेल वान लाई एकले पार नियाए, डेल वान इक्वेल्स टू 90 डिग्री इंटू L1 बाई पाई आर उन्ट अब डिग्री लाई मिनेट मला नियाए 90 इंटू, की गर्नू परे, इंटू काती गर्नू परे, आमले 60, इंटू L1 चान देछ, डिवाइड़ बाई पाई आर अब आम्डू डेल वान मनेको, काती आमचाता 17, 18.9 इंटू L1 बाई आर आमचा है 90 इंटू 60 डिवाइड़ बाई पाई गर्दा, इंटू L1 बाई आर जस्ताक दस्ते राहनी है यह आम्रो के माँचाता मिनेट मा यह आम्रो मिनेट माँचा है अब लास्ट माई वड़ा लेखाऊं इस द1 बाई द2 द3 वाई जस्ताक 4 leer वाहने द2 द3 वाई डर द1 द2 द2 द3 are the angles for praticist subcard then or the normal cord नर्मल CHORDS गर्स विद तेर तंजेंट देन अब तोल डिफेशन अंगल बने है कि होंजा तोल डिफेशन अंगल अंगल वर वरियस KORD विद किसाणेता BACK TANGENT आई BACK TANGENT साणे आज कियो ओनछा Δ1 बनेको Δ1 उनिबा बावे वाई न इसेकरi Δ2 बनेको कियो ओन्छा आप बन्णूता इसेकरi Δ3 इसरे खालख गर्णा 3 Beside लास्ट मां डेल एन बने को क्यों नीवाया था डेल 1 प्लस डेल 2 प्लस डेल 3 प्लस गर दै के समोनी बने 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 in this method two the langs are used one at the beginning of curve and another at point of tangency or end of curve योड़ा बने को चै पंट op commencement beginning of curve में रहिंच, फेशे गरी और खो बने को चै end of curve में रहिंच and this method is used when the ground is unsuitable for chainage and is based on the principle that अब यो कुन principle मा बेस नाई ता यो कुराच में थापन पर चै angle between the tangent and the chord produce is equal to the angle which that chord substance in the opposite segment यो बन्न को मतलब बन्न को क्यो होता है यहां नो फिगर माँ जुन यो आमरो chord बायो होई ना कि युवाने एसके रिये तक bt2 नी chord बायो होई ना अब इसमें ना जुन यो आमरो dell1 सा यहां दखी यहां समा u angle र जुन u angle छ यो च इकोल रुन जा बननी को है तैसे करी अर्क को कुंता यहां देखी यहां समा dell2 छ यो र यो जुन dell2 छ यो नीकोल रुन ने कोई यही बनने को आई मेन यो बनने नकर जेगोज़ेते principle जाहीं